Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. एक शॉर्ट वीडियो बना रहा हूं मैं, जिसमें मेरे पास बहुत ज्यादा क्वेश्चन आ रहा है कि सर KVS में तो CONTRACTUAL VACANCIES आ चुकी हैं, अब ये PERMANENT VACANCIES जो आप बोल रहे थे कि in the month of March and April, इसका क्या होगा? अब तो PERMANENT VACANCIES नहीं आएगी, KVS तो कॉन्ट्रैक्ट टीचर्स से जो है अपनी वैकेंसीज फिल कर रहा है। सो my dear friend, जो एक भ्रम है ना, ये मैं यहाँ पे आपका क्लियर करने के लिए आया हूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है। In the month of February and March every year, हर साल फरवरी और मार्च के महीने में KVS अपने हर स्कूल, जो अभी 1250 समथिंग स्कूल है, कुछ 1200 प्लस स्कूल कह सकते हैं जो पूरे ऑल ओवर इंडिया में है, वो अपने हर स्कूल में KVS के वॉक इन इंटरव्यूज कराते हैं फॉर CONTRACTUAL VACANCIES, चाहे वहां पे वैकेंसी है उस स्कूल में या नहीं है। ये एक पैनल बनाया जाता है। बेटा इस चीज में मत आया करो कि जो कोई कुछ आपको बोल देता है आप उसकी बातों में आ जाते हो, और फिर मैं कहता हूं कि आप एक डिसअपॉइंटमेंट और एक नेगेटिव सिचुएशन में या एक नेगेटिव फेज में चले जाते हो। ऐसा कुछ भी नहीं है। CONTRACTUAL VACANCIES KVS के हर स्कूल में हर साल in the month of February and March निकाली जाती है। वॉक इन इंटरव्यूज होते हैं, हर पोस्ट के लिए होते हैं, चाहे वो पोस्ट वैकेंट है या नहीं है। ये किस लिए होते हैं ये भी जानिए। ये ना एक पैनल तैयार किया जाता है, ओके, ये पैनल तैयार किया जाता है। मान के चलो PRTs का उन्होंने पैनल जो है वो 1 to 10 rank का बना लिया, 1 से 10 रैंक का बना लिया, ऐसे tgt में डिफरेंट पोस्ट का बना लिया, pgt में डिफरेंट पोस्ट का बना लिया। अब इनका यूज कब होगा? मान के चलो कि कोई prt, कोई tgt, कोई pgt या कोई भी टीचर लंबी छुट्टी के लिए जा रहा है, और हम महिलाओं की बात करें तो उनके पास CCL होती है, आप सबको पता होगा, चाइल्ड केयर लीव, वो 2-2 3-3 महीने के लिए ली जाती है, ओके, मैटरनिटी लीव्स होती है। जेंट्स जो है वो पैटर्निटी लीव पे चले जाते हैं, एजुकेशन में पढ़ने के लिए चले जाते हैं, एक एक साल की छुट्टी ले लेते हैं। सो बेटा उस जगह पे इस पैनल से जो रैंक वाइज आपने पैनल बना लिया था साल के शुरुआत में, वहां से टीचर्स को कॉल की जाती है। इवन दो मेरे को साउथ में यहां तक पता है, मुझे आज भी याद आता है कि जब मैं साउथ में था, साउथ इंडिया की बात कर रहा हूं, वहां के केवी में, तो अगर कोई टीचर एक दिन की CL लेता था तो उसके लिए भी कॉल कर ली जाती थी उस पैनल से कि यहाँ पे हमारा टीचर नहीं आ रहा है, क्या आप कल आके हमारे बच्चों को पढ़ा सकते हो। सो इतनी सी बात है, इसमें ज्यादा गहराइयों में नहीं जाना है, ओके। ये CONTRACTUAL VACANCIES का इन PERMANENT VACANCIES से कोई भी लेना देना नहीं है। अपडेट रहा करो, किसी और से पता कर लिया करो, लेकिन प्लीज अपने आप को उस नेगेटिव सेंस, मतलब एक नेगेटिव जोन जो है ना, वहां पे मत ले जाया करो कि अब तो पूरे इंडिया में KVS ने CONTRACTUAL VACANCIES निकाल दी हैं, अब परमानेंट का कोई चांस नहीं है। बेटा ये एक हर साल का प्रोसेस है KVS का जो हर KVS में कराया जाता है। ओके, एंड मैं तो बिल्कुल आप सबको कहूंगा कि KVS contract के जो वॉक एंड इंटरव्यूज हो रहे हैं ऑल ओवर the India, आप ज़रूर अपने इस पास वाले स्कूल में जाएं और वहां पे KVS vacancy जो ये CONTRACTUAL VACANCIES के लिए फॉर्म निकलते हैं उसको दे के आए। ओके, उसके लिए आज दोपहर में आपको एक वीडियो मिल जाएगी जिसमें मैं बताने वाला हूं कि आपका ड्रेस कोड क्या रहता है, आप डेमो क्लास कैसे देंगे, अपना इंट्रोडक्शन कैसे करेंगे, क्या क्या मेन फैक्टर्स रहते हैं, मतलब एटलीस्ट what you should know before you are going to appear in the interview, क्या क्या चीजें आपको जरूरी हैं जो पता होनी चाहिए इंटरव्यू में जाने से पहले। ओके, ये चीज क्लियर हो गई। CONTRACTUAL VACANCIES से PERMANENT VACANCIES का कोई लेना देना नहीं है, जो अभी फैब और मार्च के मंथ में आप देखने वाले हैं। कुछ स्कूल्स अप्रैल तक भी इसको निकालते हैं। Okay, and if you are watching this video for the first time, अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो बेटा we are preparing for KVS PRT from almost 2 years। ये इकलौता ऐसा चैनल है पूरे यूट्यूब पे जो पिछले 2 साल से सिर्फ KVS prt की आपकी तैयारी करा रहा है। सो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे चैनल को। हम 5 वीडियोस डालते हैं आपकी डिफरेंट सब्जेक्ट्स की पूरे दिन में। Okay, so that's it. अब अराउंड या तो 12-1 बजे मैं डाल दूंगा या शाम को 4 से 5 बजे तक आपको इस पे एक वीडियो मिल जाएगी कि आपको जो कॉन्ट्रैक्ट इंटरव्यू में जाना है कॉन्ट्रैक्ट के लिए उसको कैसे लेना है ना, क्या आपका ड्रेस कोड बहुत मेन होता है, उसकी सारी बातें करेंगे उस वीडियो में। Okay, best of luck guys and please धोखेबाजी, गलत इन्फॉर्मेशन, इनसे दूर रहना सीखो और हमेशा लाइफ में एक पॉजिटिव वाइब्स के साथ जीना सीखो। ओके, चलिए bye bye, take care, God bless you. अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में जिसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि CONTRACTUAL VACANCIES के लिए आपको जाना है, CONTRACTUAL INTERVIEW के लिए कैसे जाना है इन KVS।